नमस्कार, News Wing Tv में स्वागत है आपका। मैं हूं रफ़ी समी। लोकसभा चुनाव की बिगुल बजते ही देश भर के साथ साथ jharkhand में भी राजनीतिक पार्टियां जोरों शोर से तैयारी में जुट गई है। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी ने अपने चौदह उम्मीदवार के नाम की घोषणा कर दी है, वहीं इंडिया गठबंधन या यूं कहें जेएमएम कांग्रेस आरजेडी गठबंधन ने महज तीन नामों के उम्मीदवारों की घोषणा की है। हमारे साथ मौजूद है भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता वरिष्ठ नेता शिवपूजन पाठक जी। जानेंगे जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के द्वारा चौदह नाम की घोषणा हो गई है, जिस तरह कांग्रेस जेएमएम ने महज तीन नाम की घोषणा की है, क्या लग रहा है, क्या अंतरकला उनकी चल रही है, यही कारण है कि अब तक नामों की घोषणा नहीं हो?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी है और लोकतंत्र की प्रक्रियाओं का पालन करते हुए संवैधानिक प्रक्रिया जो पार्टी का संविधान है वो सब प्रक्रिया को पूरा करते हुए, चाहे वो प्रदेश चुनाव समिति की बैठक हो, केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हो, संसदीय बोर्ड की बैठक हो, सबको पूरा करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने सर्वस्पर्शी सर्वसमावेशी उम्मीदवार दिया है, जो सभी समाज सभी वर्ग के लोग को देखते हुए, और हमने ये प्रयास किया है पार्टी ने कि सबकी प्रतिनिधित्व, सबका प्रतिनिधित्व हो सदन में, इस दृष्टि से पार्टी ने प्रयास किया है और हमने सभी नामों की घोषणा की है और उस पर लोग अपने अपने क्षेत्र में घूम रहे हैं, सालों भर घूमते रहे हैं, अभी और घूम रहे हैं, दरवाजे दरवाजे जा रहे हैं और जनता में भारी उत्साह है। जनता बस केवल प्रतीक्षा कर रही है मतदान की तिथि का, और जिस दिन मतदान होगा और तो तिथि भी घोषित हो गई है, बस वो प्रक्रिया प्रारंभ हो और जनता वोट देने के लिए आतुर है भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि वो चाहती है कि बस एक ही लक्ष्य है कि फिर एक बार मोदी सरकार, अब की बार 400 पार।
ये फिर एक बार मोदी सरकार केवल मोदी जी के नाम पे है या फिर यो तीन कैंडिडेट अभी उन्होंने नाम की घोषणा की है, क्या लग रहा है तीनों कैंडिडेट कुछ चुनौती हो सकते हैं आपके कैंडिडेट के सामने?
देखिए, मोदी जी ने जो एक ऊंचाई खड़ा किया है पूरे देश में, वो उसको पार पाना वो अब किसी गठबंधन का, इंडिया अलायंस तो उसके कहीं से भी वो सोच नहीं सकता है, क्योंकि कोई मुद्दे नहीं है, केवल मोदी जी का विरोध करके, और जितना ही वो मोदी जी का विरोध कर रहे हैं, जनता उतना ही मोदी जी को जिताने के लिए ताकत लगा रही है। इसलिए अंदर से भयभीत है वो इंडी गठबंधन। अब उनके पास कोई उम्मीदवार नहीं है जो ये हिम्मत जुटा पाए कि हम भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के उम्मीदवार के सामने जाकर के चुनाव, वो क्या बोलेंगे, उनके पास कोई मुद्दे नहीं है।
चाहे वो गरीब कल्याण पर नहीं बोल सकते हैं, किसानों के सम्मान पर नहीं बोल सकते हैं, महिलाओं के मुद्दों पर नहीं बोल सकते हैं, उनके पास कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व में जितना काम किया है वो उनको कहीं से भी उसका काट नहीं है उनके पास, इसलिए वो भयभीत हैं और इसीलिए आप देख रहे होंगे कि उम्मीदवार तक उनको नहीं मिल रहे हैं, उम्मीदवार घोषित करने में उनको परेशानी हो रही है।
जो कल जेपी पटेल हजारीबाग से उम्मीदवार बनाया गया है, क्या कहेंगे? क्योंकि जेपी पटेल लंबे समय से आप लोगों के साथ आवाज़ बुलंद कर रहे हैं।
नहीं, जेपी पटेल जी जिस भावना से गए हैं वो शुभकामनाएं हम लोगों की, वो जाएं, लेकिन आ, उन उन्होंने जो निर्णय लिया है, मैं समझता हूं कि न तो उनके परिवार को सम्मान बढ़ाने वाला है और न तो जहां वो गए हैं वहां उनको कोई विशेष सम्मान मिलने वाला है। इसलिए अब उनका निर्णय है, वो उनके सिरोधार्य है, वो अपना निर्णय ठीक है, राजनीतिक क्षेत्र में निर्णय बदलते रहते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। भारतीय जनता पार्टी के कैडर, कार्यकर्ता अब और ज़्यादा उत्साह से, परिश्रम से और वहाँ के कैंडिडेट को बड़ी मार्जिन से, भाई जीत तो होनी ही है, लेकिन उसको बड़ी मार्जिन से लाखों की संख्या में हम डिफरेंस दे करके और जिताएंगे।
एक और खबर आ रही है, थोड़ा सा चर्चा पे है, हालांकि अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। कुणाल साडंगी जो आप लोग के स्टेट स्पोक्स पर्सन थे, वो भी आज फिर से घर वापसी कर सकते
देखिए, अभी भी हमारे कुणाल सारंगी जी स्पोक्स पर्सन हैं स्टेट के, और ये मीडिया में जो खबरें चल रही हैं उस पर कुछ मैं नहीं कह सकता हूँ, और जब यदि सार्वजनिक होगा वैसा कुछ लगता है, लेकिन अभी दूर दूर तक ऐसी कहीं कोई बात हम लोगों को दिखाई नहीं दे रही है, और यदि ऐसा होता है तो हम समय पर बताएंगे।
हैं। कह सकते हैं इस बार फिर चौदह में चौदह।
नहीं, 400 पार, 14 के साथ 400 पार, हमारा लक्ष्य 400 पार है। आत्मनिर्भर भारत, विकसित भारत का संकल्प पूरा करना है। जनता के बीच में 14 तो देंगे ही, 14 के साथ 400 पार का संकल्प है।
तो सुना आपने, ये थे हमारे साथ प्रदेश प्रवक्ता शिवपूजन पाठक जी, जिन्होंने साफ कहा है कि जो इंडी गठबंधन ने तीन नामों की उम्मीदवारों की घोषणा की है, वो कहीं भी दूर दूर से इनके उम्मीदवारों के टक्कर में नहीं है। साथ ही साथ जो दावा भारतीय जनता पार्टी ने, हम कह सकते हैं चुनावी बिगुल से पहले ही बजाया था 400 से पार, वो अब भी है बरकरार। बहरहाल देखने वाली बात होगी, रिजल्ट ये तय करेगा कि भारतीय जनता पार्टी का दावा कितना फुलफिल जनता करती है या क्या कुछ जनता चाहती है। सहयोगी राकेश के साथ रफ़ी समी, News Wing रांची।